गुड बॉनिंग परे बच्चों ये आज दिनांग 5 जुलाई वर्ष 2021 है 10th H1 और H2 दोनों के लिए लेक्चर मैं ले रहा हूं साइंस वन का फास्ट चैप्टर गुद्वा करशन हम कर रहे थे जिसमें हम लोगों ने सबसे पहले इन तीन प्रशनों के उत्तर की चर्चा की उसके बाद मैंने आपको न्यूटन में जो जो कार किये थे वो मैंने आपको स्टेप बाइस्टेप पॉइंट वाई समझाया था फिर मैंने आपको कहा था कि अभिकेंद्री बल की यहां परिभाशा दी गई है वो परिभाशा आपको याद करनी है अभिकेंद्री बल की परिभाशा आपको याद करनी है फिर मैंने कहा था यह जो डाइग्राम है यह डाइग्राम भ्यान रखना कभी-कभी डाइग्राम क बना करके प्र इस पर आभारीत प्रश में पूछे जाते हैं तो यह ऐड़ाइग्राम जुड़ा है केपलर के नियम से केपलर कि ने ग्रह की कक्षा संबंधी तीन नियम बताए थे पहला नियम दूसरा नियम तीसरा नियम तो इन तीनों नियमों को आपको याद रखना है आके वाल याद रखते हैं बलकि इसे अपने नोड़ बुक में अच्छी तरह से लिग करके भी रखिए पिर मैंने न्यूटन का वैश्य गुर्त्वा कर्षण का नियम समझाया था यहां से यह नियम मैंने बताया था यह आप लोग नोड़ बुक में लिखिए और याद कर लीजिए इस नियम के अनुसार यह यह फार्मूला जुटत्वा क्रेशन बलका यह फार्मूला आता है यह आपको सवाल हल करने में फार्मूला काम आएगा फिर यहां जी क्या है और जी का एसाई पढ़ानी में इकाई क्या होती है और इस जी का मान क्या होता है यह मैंने आपको बताया था यह अपने नोड़ बुक में लिख लो अच्छे से याद कर लो मैंने आपको बताया था कि केफलर ने ग्रह की लिखन संबंधित Department जो निय्शे वें क्यों होते हैं उसका कारण उन्होंने नहीं समझा पाया था तो उसे न्यूटन ने सिद्ध किया था एक समान वित्ता करगती अभी केंदरी बल का परिमाण या फिर न्यूटन का वैश्रिक नियम तीन हीडिंग मैंने बुला था डाल लेना आप अब उसके बाद में यह मैंने आपको बताया था कि कैसे यह आपको करना है सबसे पहले यह फार्मूला लिखना है उसके बाद यह जो वी है यह वी का फार्मूला आपको लिखना है फिर यह वी का मान यह इस फार्मूले में डाल देना है उसके बाद में यह आर स्कॉयर और आर कट जाएगा तो यह स्टेप मिलेगा आर वगरा काटने के बाद यह स्टेप मिलेगा पिर आर्स केपलर का नीम लागाने के लिए हम लोगों ने आर्स स्कोयर से उपर और नीचे गुड़ा किया था अ कि अब इस स्टेप में मैंने बोला था कि सब कि सब अच्छार है कॉंस्टेंट है यह तो चेपलर के नीम से कॉंस्टेंट हा यह भी कॉंस्टेंट है यह जितने भी अच्छा है वह सब को हमने अहां लिख दिया कि इस इसे सिद्ध हो गया कि दो पिंडों के बीद जो गुत्ता कशनबल है वह उनके दूरी के वर्ग के प्रितलों वनुपाति होता है तो यह मैंने आपको बोला है बहुत इंपॉर्टेंट है स्वाध्याय में भी यह प्रश्न है इसमें आपको लिखना है तो इसलिए इसको भी आप लोग अपने इस लिख करके रखिए और याद करके रखिए पेज नमबर 5 में है यह पिर मैंने आपको यह एफ बराबर जी M1 M2 के आभार पर मैंने आपको बताया था कि महेंद्र और विराड के बीच में कितना गुट्वाकर्षण बल हो सकता है तो इस सूत्र के आभार पर दो पिंडों के बीच गुट्वाकर्षण कैसे ग्याद करते हैं वो मैंने आपको बताया अगर उसके बाद में इसी उदारण के आभार पर पिर मैंने आपको अगला उदारण बताया कि महेंद्र जिस बेंच पे बैच्छा है अगर वो घरशन जीरो हो जाए तो जो महेंद्र है वो धिरे-धिरे विराड की तरफ सरकने लगेगा तो हमें यह ग्याद करना है कि जब वो सरकने लगेगा तो उसका तुरण कितना होगा और एक सेकेंड के बाद उसका वेग कितना होगा तो वो कैसे ग्याद करते हैं यह मैंने आपको बताया था एक बराबर में एक इस सूत्र से तुरण ग्याद किया फिर न्यूटन के गति संबंधी पहले नियम से हम लोगों ने एक सेकेंड बाद उसका वेग ग्याद किया पर यह जो दोनों के बीच का बल था मेहंद्र विराड़ का यह बहुत कम जोर बल मिला और यह वेग भी बहुत कम मिला यह जो गुल-कषण बल है इसके प्रभाव से महेंद्र में ये वेग तभी संभव है जब घर्षण बल जीरो होगा वरना ये संभव नहीं है तो इसी करण प्रटेक पिंड में गुर्टव कर्षण बल होते हुए भी वो पिंड एक दूसरे को अकर्षित नहीं कर पाते क्योंकि कि अचंचरे ने करक Within में कब अधाए यदित्य पिंड कि घ्र्षण ब्ल हो पिट्वी के गुर्टव कर्षण बलं से बहुत कम होता है हर समय कि तरफ रवी की तरफ तो अकरशित होती है लैकिन और पिंड कभी एक जंड्रमा के गुडण में बर्ाबर होता है उनके दूरी के बीच गे पृतलू वनुपाते होता है तो चुकि पिर्थवी का ड्रविमान सबसे अधीक है इसलिए उसका गुर्टा परशन भी सबसे अधिक होता है अब हम जानेंगे कि हमारे पिर्थवी पे जोआर और भाता क्यूं आता है तो देखो क्यूं आता है समझ लेते हैं कि हम जानते हैं हमारे पिर्थवी का एक उपग्रह है जो जिसे हम लोग चंद्रमा कहते हैं चंद्रमा तो यह जो चंद्रमा है यह हमारे पिर्थवी का चक्कर लगाता है मर पिर्थवी की पडिक्रमा करता है कि लेकिन जैसा कि हमने केपलर के नियम में देखा था कि क्रह या उग्रा की जो पडिक्रमा का serious मार्ग होता जो देघ्र कora सब्सक्र devotion करो होने के वज़से क्या होता है कि चंद्रमा कभ moc के के नस्दीक आएगा और कभी ये पिर्थवी से दूर हो जाएगा तो जाब ये चंदृ मार्थी के नस्दीक आएगा तो लिए इसमें निहोटन के वैशे गुर्त्व करशन के नियम में देखा था जो गुट्व अकरशन बल है वो दूरी के वर्ग के पितलो मनुपाती होता है यानि दूरी जितनी कम रहे घुप अधर इसलिए जो समुद्र का जो जल है वो चंद्रमा की तरह आकरशित होता है और इसलिए जवार की स््थित्यां जोआर की स्किति आती है लेकिन जब घूमते घूमते थोड़ा सा चंद्रमा पिर्थवी से दूर चला जाता है जब दूरी जादा होने के वजह से पिर्थवी और चंद्रमा के बीच का अकरशन बल कम हो जाता है कम होने के वजह से जो जल जो आकरशित हो रहा था चंद्रमा की तरफ वह आकरशित होना बंद हो जाता है और इसके वजह से जो पानी है वो फिर से कम हो जाता है उसका परिमान कम हो जाता है इसी तरह चंद्रमा फिर से जब नस्दीक आ जाता है इसमें आप चंद्रमा की गति तो यहां जब आया तो चंद्रमा नजदीक हो गया वहां गया तो दूर हो गया फिर यहां तो फिर नजदीक हो गया इधर फिर दूर हो गया तो चंद्रमा दूर जाते ही पानी का स्थर कम हो जाता है चंद्रमा के नजदीक आते ही पानी का स्थर बढ़ जाता है तो इस तरह स हमारी पिर्थवी पे जौर और भाटा यानि हाय टाइड और लो टाइड आते रहती है तब कब आती है यह दिन भर में कि समुद्र के जो पानी का अस्तर है दिन भर में नीमित सम्याविधी के बाद दो बार बढ़ता है और कम होता है गारी दो बार हायटाइड आएगी दिन में और दो बार होटाइड कि होता है यह समुद्र के जल का स्तर चंद्रमा के घृतीं बल के कारन बदलता है वैं इस बल के क रटथे दीशा में इस तित का नी ऊपर उड़ता है चल और पिर जौर आता है तो यह आप समझ गए होंगे कि हमारे परस्थी पर जौर और भाटा यानि हाई टाइड लो टाइड क्यों आता है हुआ है है कि यह हो गया आपका था कि लौक्त हमणफ ग्रीच नहीं आता है अब लोग महेंद्र वाला जो उधारन कर रहे हैं ने कि उधारे को आगे बढ़ाते हैं हैं कि हमने पिछले उधारन देखा की महेंद्र Yes और विराट के बीच जो गुरुत्वी बल है वो बहुत कम है इतना कम है कि वो नगणने होता है अब हम लोग देखें कि महेंद्र पर पृत्वी पर पृत्वी द्वारा जो गुर्तवी बल लगता है वो कितना होता है में लगता है इस हुदाहन में देखेंगें कि महेंदर पर पिर्थवी के गिरुटवी बल का परीमान कितना होता है किटना भल लगा पिर्थवी दोरा मेहंदर परेंगें यह हम लोगी स्वुदाहन में समझेंगे तो प्रित्वी का द्रविमान देखो फिक्स है 6 x 1024 kg होता है प्रित्वी की त्रिज्या 6.4 x 106 मेटर होती है महेंद्र का द्रविमान यानि M2 75 kg होता है जी का मान 6.67 x 10 यह स्वाइब यह हमेशा रहता है अब देखो सूत्र गृत्वी बल के सिद्दान के निसार महेंद्र पर लगने वाला प्रित्वी का गृत्वी बल ऐसे लिखेंगे एंग बराबर जी एम 1 यानि महेंद्र का द्रविमान लिख दिया एम 2 प्रित्वी का द्रविमान लिख दिया यह आप आगे पीछे भी लिख सकते हो सिक्स इंटू 10 इस्टू 24 पहले 75 तो कि गोडा जब रहता है तो आप उसको आगे पीछे लिखने में प्रॉब्लम नहीं अंसर वही आता है तिर आर यानि प्रित्वी की त्रिज्जा आर कमांद 6.4 इंटू 10 इसु 6 है आर कमांद 6.4 इंटू 10 इसु 6 का होल स्कौयर हो गया अब इसको कैसे हल करते है मैंने आपको समझा जा था 6.4 का वर्ग है तो 6.4 इंटू 6.4 हो जाएगा 10 इसु 6 का वर्ग है तो यह दो शंग 12 आनि 10 घाते 12 हो जाएगा उसके बाद 6.67 गुड़े 75 गुड़े 6 आप करना उपर का अंसर लिख देना नीचे 6.4 इंटू 6.4 कर देना फिर आप उसको भाग दे देना और यह जो 10 घाते इसको कैसे हल करोगे 10 घाते माइनस ग्यारा प्लस 24 और यह बारा उपर जाके माइनस बारा हो जाएगा आप इसको जब हल करोगे तो आपका अंसर आएगा लगभग लगभग 733 न्यूटन यानि पिर्थवी द्वारा महेंद्र पर 733 न्यूटन का बल लग रहा है जबकि विराट के द्वारा महेंद्र पर कितना बल लग रहा था केवल 4.002 इंटू 10-7 न्यूटन इतना बल लग रहा था यानि यह इसका मतलब हुआ 0.0000000000000 इसा 70 4 जो कि बहुत कम है बहुत कम अगर यह तुल्ला करें हम लोग की विराट द्वारा महेंद्र पर जो बल लग रहा था उसकी तुल्ला यदि पिर्थवी द्वारा महेंद्र पर लगने बल से करें तो देखो यह कितना गुना हो गुना इसका मतलब कितना हुआ वन एट फोर फिर नौ जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नहीं साथ जीरो होगा तो कि दो यहां पर है ओल्डी वान एट फोर लितने के बाद साथ जीरो एक दो तीन पांच छे साथ उतना न्यूटन उतना गुना जादा है यह तो यह इससे यह दो दानन से यह समझाने की कोशिश की जा रही है कि पिर्टवी द्वरा किसी पर जो बल लगता है वह अन पिंडों द्वरा जो गुट्वा क्रशन बल लगता उससे कई गुना अधिक होता है इसलि कि भी इस विराम वस्था से शुरू करके पिर्टवी के गुरुत्वी बल के करण एक सेकंड के बाद मेहन्द का वेग जा था अगर मेहन्द में गति उत्पन हो मेहन्द पिर्थ्वी की गुट्वा कष्ण्य की दिशा में इंधि गटिशील हो घिरने लगे है पहले जीरो तो एक सेकेंड के बाद मेहंद्र का वेग कितना होगा इसलिए जो आरंभिक वेग है यू जीरो हो जाएगा पिर बल हमने यहां पर निकाल लिया है कि पिर्थवी का गुट्व कर्षण बल जो महेंद्र पर लग रहा है वो 733 न्यूटन है महेंद्र का दर्वेमान 75 किलो है फिर एक सेकेंड बाद हमें वेग निकालना है इसलिए टीक आमान बन सेकेंड आ जाएगी तो पहले तोरण निकाल लेते हैं इस सूत्र के अनुसार यहां पर एक आमान निकाल लिया 9.77 मीटर पर सेकेंड स्कॉयर फिर न्यूटन का जो पहला सूत्र है वी बराबर जू प्लस एटी इसमें सबमान हम डूल डाल देंगे देखो आरंभ वस्ता से शुरू हुआ था उसका वेग विराम वस्ता से हां यहां मैं 1 लिग दिया तो यह अंसरा गया 9.77 मीटर पर सेकेंड यानी एक सेकेंड के बाद में महेंद्र का वी 9.77 हो जाएगा अब यह जो वेग है कि हमने पहले वेग निकाला था कि विराठ के गुडत्वर्शन बल के वज़ा से महेंद्र का एक सेकेंड के बाद जो है वो हमने पिछले उदारण में 5.34 into 10 is to minus 9 meter second निकला था यह अगर मैं पावर खतम करूं तो यह क्या हो जाएगा यह 0.0000000000 ऐसा नौ 0 लिखेंगे तिर 534 अनि इतना कम बेग होगा जबकि पिर्थिवी के गृत्वा कर्षण बलके कर कारण हाँ तो बेटा तो यहाँ पर देखो त्यक्वी के गृत्वा कर्षण बलके करन एक सेकन्ड के बाद महेंड्र का वेग देखो इतना आ रहे हैं तो यह जो वेग है यह विराठ्यच गृत्तवा कर्षण बलकि अपेकशा इतना गुणा है तो यह उदान्ण से आप समझे होंगे बेटा की हर एक पिंड पर केवल प्रत्वी पर जितने भी पिंड हैं सब प्रत्वी की तरफ ही क्यों आकरषित होते हैं जबकि गुर्टा प्रशन बल तो हर एक में होता है तो इसका उतर ये है कि हर एक पिंड का जो द्रवेमान है वो पिर्थवी की अपेक्षा बहुत कम होता है इसलिए अन्य पिंडों दोरा जो गुर्थव करशन बल लगता है उसका प्रभाव भी पिर्थवी के गुर्थव करशन बल की अपेक्षा बहुत कम होता है इसलिए पिर्थवी पर प्रतेक पिंड पिर्थवी के गृत्वाकरशन बल की तरफ आकरशित होता है वह अन्य पिंडों के गृत्वाकरशन बल की तरफ आकरशित नहीं होता है इसलिए देखो कोई किसी पेड से जब कोई फल गिरता है तो वह सीधा पिर्थवी की दिशा में ही आता है वह कोई और दिशा में क्यों नहीं जाता क्योंकि पिर्थवी पर सबसे अधिक द्रवेमान पिर्थवी का ही है और हमने पढ़ा था कि दो पिंडों के द्रवेमान का गुडन फल जितना जादा होगा उनके बीच गुर्तवा करशन बल भी उतना जादा ही जादा होगा तो पिर्थवी का द्रवमान और सेब का द्रवमान का गुड़न फल बहुत जादा होता है इसलिए जो सेब या कोई भी फल जब पेड से तूट के गिरता है तो पिर्थवी की तरफ ही गिरता है तो देखो यहां पर पूछा भी गया है कि थोड़ा सोचिये में एक सवाल पूछा है कि न्यूटन की सिद्धान के अनुसार प्रतेक पिंड प्रतेक अन पिंडों को अकरशित करता है अर्थात पिर्थवी सेव को अपने और आकरशित करती है इसी प्रकार सेव भी पिर्थवी को उतने ही बल से अपने और आकरशित करता है फिर सेब पिर्थवी पर क्यों गिरता है पिर्थवी सेब पर क्यों ने सरक्ती तो इसका कारण यह है कि पिर्थवी का द्रवमान अधीक होने के कारण पिर्थवी के गृत्वा करशन बल का प्रभाव अधीक होता है जबकि सेब का द्रव्मान कम होने के करण सेब के गुटपा क्वर्शन बल का प्रभाव पिर्थवी के गुटपा क्वर्शन बल के प्रभाव के तुलना में बहुत कम होता है इसलिए पिर्थवी सेब को खीच सकती है लेकिन सेब पिर्थवी को नहीं खीच सकता इसलिए जब सेब पेड़ से तूटके गिरता है तो वह पिर्थवी की तरफ ही गिरता है तो यह बात आप समझ गए होंगे अब आगे देखते हैं देखो तो जब आप उपर देख रहे हो कि सेब को पिर्थवी खीच लेती है प्रशन उड़ता है कि चंद्रमा को क्यों ने खीच पाती जो हवाई जहां जो उड़ता है उसको क्यों ने खीच पाती जो पक्षी जो उड़ते हैं पिर्थवी इसको क्यो पिंड में वेग होता है जो पिंड में वेग होगा ना पिर्थवी इसको नहीं खीज पाएगे लेकिन यह वेग पिर्थवी के गुट्वा करशन के दिशा में नहीं होना चाहिए जैसे हवाई जहाज पक्षी चंद्रमा यह सब गटिशील है वेगवान हैं गती है इनमें इसके करण पिर्थवी इन्हें आकरशित नहीं कर पाती है देखा यह विदिया है। चंद्रमा और उनकी करशाओं में वेग यह कारण होता है यदि वेग नहीं होगा तो यह भी पिर्थवी पर गिर गये होते हैं तो यह वाई जहाज हो गया पक्षी हो गया गर प्रभाव नहीं पड़ता अगर इनका वेग रुक जाए तब यह प्रत्वी पर गिर जाएंगे तो यह प्रशन आप सो पूछा जा सकता है कि कृति मुग्रा यह हवाई जहाज पक्षी इन पर भी गुर्त्व करशन बलका प्रभाव क्यों नहीं पड़ता प्रत्वी के तो व अब हम शुरू करेंगे अगला टोपिक कै पिर्थमी का गुरुत्वी त्वरण तो पिर्थमी के गुरुत्वी तोरण की परिभाशा यहां दी गई है वह आप लोग अंडरलाइन कर लो और उसको बाद में डूटबूक में लिख लेना पिर्थमी के गुरुत्वी बलके क तोरण को गुरुत्वी तोरण कहते हैं तो गुरुत्वी तोरण की परिभाशा है यह आपको लिखना है इस गुरुत्वी तोरण को जी स्मॉल जी अक्षर दोरा दर्स आया जाता है और यह जो तोरण है क्या है एक सदिश रासी है है सदिस्राशी का मतलब सदिसके हैं जिस में परिमान भी हो हो और दिशा भी हो जैसे कोई तुर्ण में दिशा होती लिए पिंड ऊपर कि तरफ जा रहा है तो उसका तरण ऊपर ज फोगा कोई पीछे गिर रहा है तो उसका तॉरण की दिशा पीछे होगी तो तॉरण में दिशा भी होती है इसलिए वह एक सदिस राशी है पिर्थ्वी के गुरुतिवी तौरन की दिशा कहा होती है उससे गुरुतिवी बल के जैसे ही के एक केंदर की ओर हुती है जैसे पिर्थ्वी तौरन की आप की का केंद्र की और होती अ ओमैर कि यह सब रर्ग तस्ता में बूखा जा सकता है कि पुर्थी तुरन के दिशा सबसे बाइस होती है तो पिर्थवाइक केंद की ओर होती है लिएrain होता हैसे फिर यदि प्रत्वी का घुख्त करशंड ना होता तो क्या होता बड़ ta कि भू प्रत्वी ना होता तो हम लोग-अठी पर नहीं पाते हैं कि हमको कोई और ग्रह आकरशित कर लेता किसी और ग्रह पर हम जाके गिर जाते हैं फिर यहां पर पिर्थ्वी पर सारी वस्तुएं तक्राने लगती एक दूसरे से क्यों कि फिर अन्य पिंडों का गुष्टा कॉष्ण बल्ब कारी कर रहा होता है कि हां बेटा बुलो कि क्या है कि यहां फर सवावल कोखा है कि यहां पर परिभासाट दिक गई यहें देखो पिरथ्वी में पिंड़में तोरण उतुरन होता है तोरण का मतलब कि होता है तोरन जैसे कोई चीज जब सरेके चाहने नियूस पहले थे दिरे-दिरे उसकी स्पीड बढ़ती ऑंद यह जाती है बाद में aikज़ सपीड से झाने लगती है जो speaking जो स्पीड का धिरे जिरे बहाणा या स्पीड का धिरे खांब होना इसंदोरण कहते हैं जब आप देखो कोई चीज जब उसको फेकते हो जोर बल लगा करके उसक समझ besides लूपर फेकते हो। थातव यूग्या होता जाता है कि अहां उसका स्टार्ण भीग को धिर इक पाइब हुआ है तो जब उसका बढ़ रहा है तो जब आप विध्या तो तो आपके बल पर लगा था उसके क्रणन पिंडि में तोरन उत्पन हुआ उपर जादे ठाइंगी तो तो पिर्थवी के गुरुस्ट्वी थ unfold के कणरन उस पिंडि में चोल न do अब यह जो गृत्ता करशन तौरण है इसे स्मॉल जी अक्षर से दर्शाया जाता है और एक सदिश रासी है क्योंकि इसमें दिशा होती है कि ऊपर की दिशा नीचे दिशा दाएं बाएं आगे पीछे ऐसी दिशा होती है तौरण में इसलिए एक सदिश रासी है इसकी दिश निशा होती है वह पृथिवी केंद्र की और होती है और यह लंबवत्र लंबवत्र होता है 36 के लंबवत नीचे आती और आपका आकाश नहीं बोलो इसको ऐसा बहुत नीचे आठी है 36 यानि एक आड़ी रेखा और इसके लंबत सीधा नीचे तो यह है गुरूत्य तुरन की दिशा जी का मान उसके मान का ज़adowना हो जाता तो क्या होता? ने जी का मान अगर दबना हो जाएगा तो यह जो F है वो भी दबना हो जाएगा तो यदि जी का मान दुगना हो जाए तो पृत्वी का जो गुरुत्वी बल है उसका मान भी दो गुना हो जाएगा कि अब हम बढ़ पढ़ेंगे यह अगला टॉपिक है कि वेटा आप लोग समझ गए यह हैडिंग डाल के लिखना पृत्वी तोरण किसे कहते हैं इसको यह अपनी किताब में अंडरलाइन कर लो ना पैंसिल से और नोट बुक में भी लिखना कि यह दो प्रश्न का उत्तर भी लिख लेना जो मैंने अभी बताया आपको कि प्रिट्वी के प्रिश्चभाग पर जी का मान कैसे निकालते हैं देखो कि हम लोग जानते हैं कि एफ बराबर जी एम एम अपाउन आर स्क्वाइर होता है जहां 예ए क्वे क्रूंचय गुर। इस तरांक है आंब कि दूसरे पंड का पंड़ का दरविमान और दो प्रिट्वी और विज के दूरी ऐस चूट्र है दूसरा ऐंसरो कर अबी श्रूत होता है वराबर मजी और यह हम लोग क्या कर रहे हैं। जी का मान मांन निकालने जा रहे हैं जी का मांन कैसे आता है कैसे निकालते हैं वह सिख रहे हैं तो पहला स्टेpect f बराबर ज- mm upon R2 दूसरा step F बराबर mg इन दोनों की अगर तुलना करें तो देखो ये mg बराबर भी F है और ये gmm upon R2 भी F है ये दोनों F के बराबर है इसलिए दोनों भी आपस में बराबर हो गएं एंडी और ये दोको लेफ साइड बराबर है तो राइट साइड भी बराबर हो जाएगा इसलिए mg ये mg और ये gmm upon R2 ये दोनों भी बराबर हो जाएगे कि यह पहला स्टेप है यह दूसरा स्टेप यह तीसरा स्टेप कि इसके बाद यह एम और एम कैंसल हो जाएगा तो जी कमान क्या जाएगा जी एम अपॉन आर स्कॉयर अब जी कमान हम लोग जानते हैं 6.67 यह सब मान अभी हम डालेंगे तो हमारा उत्तर आएगा 9.77 मीटर पर सेकेंड स्कॉयर यानि पिर्थवी के गृत्ती तुरण का मान होता है 9.77 मीटर प्रती सेकेंड स्कॉयर आपको यह बता था कि जी कमान कैसे निकलते हैं तो एफ सूत्र लिखा एफ का दूसरा सूत्र लिखा तर यह दोनों बराबर हो जाएंगे म एम कड़ जाएगा जी कमान आ जाएगा फिर जी और एम जी एम और आर यह सब मान डालेंगे तो जी कमान 9.77 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा हाँ तो यह देखो जी कमान 9.77 आ गया इसलिए जी कमान हम लोग अप्रॉक्सिमेटली 9.8 लिखते हैं ही कुश्य इस सूत्र से एक बात और समझ में आ रही है कि जो गृति तोरण है को कि अग्रिया कि स्कृिंडेए whack sa कि आप देखर आप सूत्र से हम को क्या समझ में आ रहा है गूरति तोरण है यह जी के मान पर निरभर हैं पिर्थ ब्रमान पर पिर्थवी ओर कि तरग निर्भर मतलब यह कि तक आप M- पिरिद्र और बी पिर्थवी का और जी तो स्थीरी है जी का मान fix जी जैसा तिम्हाइं लगेगा सूत्र में देखो सिर्क पिर्थवी की बात हो रही है zeit कि इसलdess 보고 लिखा देखो मिल्यह जो है कि सुनिक के द्रभमान एयम और इसकी त्रिग्चा पंदे बर करता है सब को पिंड के लिए समान होता है पिंड़ के किसी भी गुरधर्म पर निर्भर नहीं करता तो परिक्षा में ऐसकी आप से ऐसा पूछा किसीने कोशन आए कि सिद्द करो की जो गुरुथी तौरण है प्रिद्व का जो तौरण है वह पिंड याप कर निर्भर नहीं करता एक रखो है यह जैई वाला बराबर फिर यह नहीं बूदय कर देदा रहें के इस फार्मुला अगया तो इस फार्मूले थों होता है जी का मान केवल कैपिटल जी पिर्थवी का द्रवेमान और पिर्थवी की त्रिज्ण पर निर्भर है अता हुआ पिंड के किसी भी गुर्धर्म पर निर्भर नहीं करता है है तो प्रिंड में किसी भी करता है तो या कि क्या है देंग दूसरा यह दूसरी फाग पर य कौनि यह दोनों अनिकलने के लिए आपको यहीं करना क्विंड का किसी भी गुर्धम पर नहीं करता यह सिद्ध करने के लिए आपको सिर्फ यहां तक ही करना है कि आप समझ में आगई कि तो आप लोग क्या करना पहले तो यह हेडिंग डालना और यह पूरा हल कर देना यह सेवन स्टेप कर देना फिर उसके बाद यह हेडिंग डालना कि पिर्थवी का तौरण पिंड के किसी भी गुर्धन पर निर्भत नहीं करता यह हेडिंग डालना और फिर क्या लिखना वान चू त्री पॉर पाइव यह फाइव स्टेप ही लिखना अब बताइए तो एक प्रश्न पूछा यदि पिर्थवी का द्रवमान दो गुना और त्रिज्जा आधी होती तो स्मॉल जी का मान कितना होता तो इसको कैसे करेंगे देखो पिर्थवी का द्रवमान दो गुना होता कितना है कि amal दो मान लेते हैं कि पिर्थवी-ऒ्रवान m1 तो सूत्र की अनसार अब जी टू मान लेते हैं कि रिट्थ्वाञ दर्वान हर्फ कर दो गुना हो जाये जैसे ज Dieses के दरवमान है और में हो जायें सोब पहले समझो इसे ढम दो कुना हो जाए मतलव तृज्या अप्र है लेकिन ऊद्रना दर्वान हो जायं है एक टो कि दो हो जाए तो फिर्ट्वी का जो जी है उसका मान कितना होगा कि तावाल समझा की नहीं आपको तो देखो मैं बता रहा हूं आपको तो कैसे मैं आपको नुट्बुक में हल करके बताता हूं देखो जा तो कि यह बोल रहा है कि एक पिर्ट्वी का तब्रण कितना होता है पिर्ट्वी का तब डर्ण होता है जी त education और प्रित्वी का द्रह्मान कितना पिर्थिष्रेवा लेते हैं ए है दो स天हिके की तरिज्या पृत्वी की त्रिज्या को हम लोग that अलिग देते हैं अब इसने सवाल क्या पूचा है प्रश्ट्स की मिर्फवी का द्रवमान दोगुणा हो जाए ड्रवमान दोगुणा हो जाए मतलब पृत्वी का जो द्रवमान है वह हम अब लिखते हैं लेकिन अगर यह दो हो जाए 2 M हो जाए जिए जो पिर्थवी की तृज्य की की तृज्य के जिसे हम लोग आर लिखते आर है जो वह ते हम अगर रहो जाये कि दूत अधी हो जाए मतलब और को होती है र Clever सब्सक्राइब दो हो जाएं कि तब फिर पिर्थवी का त्वरण कितना होगा कि पिर्थवी का त्वरण कि कितना होगा यह बोल रहे हैं कि समझे कुछ तो देखो बेटा पिर्थवी के तॉरण का सूत्र अभी अभी मैं हमने देखा था क्या सूत्र था पिर्थवी के तॉरण का जी का सूत्र क्या था जी बराबर जी एम अपॉन आर स्क्वाइर तो यही सूत्र मैं यहां लिख रहा हूं देखो सबको मेरे आवाज तो देखो अब जी कमान में जी का सूत्र क्या है जी बराबर जी एम अपॉन आर स्क्वाइर मानुए नया वाला जी है पहले वाला जी है यह पहले वाला जी ठीक है अब सवाल क्या बोराय कि जो एम है वो दो गुना हो जाए यानि टू एम हो जाए और यह जो आर है यह जी वैसे लिखरा हूँ मैं जी तो उतना ही है कि जो आर है वह आधा हो जाए पहले आर बटे दो का वर्श यह आभा हो गया तो यह जो नया वाला G है वो कितना होगा यह हमें निकलना है तो कैसे करेंगे देखो विटा यह G2 यहाँ पे क्या हो जाएगा G2 बराबर 2GM 2 यह G2M को मैं 2GM लिख रहा हूँ बटे R का वर्ग यह हो गया R का वर्ग और यह हो गया बटे 4 बटे यहां तक समझ गए होगे आप लोग अब गडित अब गडित के नियम के अनुसार यह चार यदी हम लोग हटाएं यहां से तो यह कैसे हो जाएगा यह देखो ऐसे हो जाएगा यह G2 बराबर यह चार यदी आप यहां से जैसे यह ऊपर 2GM है नीचे आर स्कॉयर है यह नीचे का चार अगर मैं हटा दूं यहां से तो यह ऊपर जाके गुड़ा हो जाएगा इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि यह चार को काटने के लिए मैंने चार से गुड़ा किया तो उपर भी चार से गुड़ा करना पड़ेगा तो यह चार कट जाएगा उपर गुड़े चार बचेगा समझे कि नहीं है स्टेप यह चार को काटने के लिए चार से गुड़ा किया तो नीचे गुड़ा किया तो उपर भी गुड़ा हो जाएगा मैं लिखिए देता हूं चलो यह ''R2 बते 4'' है तो मैं 4 से नीचे भी गुडा कर दे रहा हूं, उपर भी गुडा कर दे रहा हूं क्यों कर दे रहा हूं ताकि यह 4 कट जाए अब यह 4 और 4 कट जाएगा तो क्या बचेगा G2 बरबर क्या जाएगा चार दोनी आठ आठ जी एम बटे आर स्कॉयर आजाएगा अब ध्यान से देखो यह जी एम बटे आर स्कॉयर क्या है जी एम बटे आर स्कॉयर यह आपका जीवन है देख रहा हूँ यह जी एम बटे आर स्कॉयर का मतलब जीवन हुआ तो जी एम बटे आर स्कॉयर को हम लोग जीवन लिख सकते हैं जीवन तो जी टू बराबर क्या हो गया आठ और ये अपना है जी वन तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो गृत्ती तौरण है वो आठ गुना बढ़ गया कि यदि पिर्थवी का जो द्रवेमान है वो दो गुना हो जाए और पिर्थवी की तृज्जा आधी हो जाए है तो पिर्थवी का जो गृत्ता कर्शन होगा वो पिर्थ वो गृत्ती तौरण होगा वह आठ गुना बढ़ जाएगा आठ गुना यहां आठ से गुना है ना एट जीवन को समझे की नहीं है हाँ तो इसको आप लोग हल कर ले ना अच्छी तरह से सिस्टमेटिक दम हल करना तो यह इसका अंसर हो गया कि अधी पिर्थवी का द्रमान दो गुना और त्रिचा आधी हो तो जी कमान कितना होगा कर दो खईख बयाक आपotQué पह स्क्षा क्यों पोगा